नमस्कार दोस्तों, वीडियो में आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ समाचार जानिए। छत्तीसगढ़ में गरमाया आवास का मामला, शिवराज और साय ने बघेल को घेरा। केंद्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भूपेश बघेल सरकार को पापी बता दिया। उन्होंने कहा कि उस सरकार ने छत्तीसगढ़ के गरीब और आदिवासी भाई बहनों को मकान से वंचित करके पाप किया है। करीब एक घंटे तक चली मुलाकात के बाद छत्तीसगढ़ के सीएम और डिप्टी सीएम को बाहर छोड़ने शिवराज आए। मीडिया से उन्होंने कहा, मुझे आश्चर्य हो रहा है कि छत्तीसगढ़ में पिछली बार भूपेश बघेल जी की सरकार थी, उसने काम होने नहीं दिए। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत एक भी घर नहीं बनने दिया जो गरीबों के लिए बनाया जाना था। केंद्र ने पैसा भेजा, लेकिन उन्होंने प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के लिए राज्य का हिस्सा जारी नहीं किया, इसलिए उस पैसे का उपयोग नहीं हुआ और इसे वापस भेज दिया गया। केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आगे कहा, आज हमने साथ बैठकर चर्चा की। सीएम और डिप्टी सीएम ने ग्रामीण विकास के मुद्दे को आगे बढ़ाया है। गरीबों के आवास, सड़कें बनाने में केंद्र पूरा सहयोग करेगा। मोदी सरकार का तो उद्देश्य ही है कि हर गरीब को घर उपलब्ध कराना है। केंद्र उनका पूरा समर्थन करेगा। राज्य को विकास के लिए सभी तरह की सुविधा दी जाएगी, फंड्स भी दिए जाएंगे। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के लिए स्पेशल डिमांड। सीएम साय ने इस मुलाकात पर मीडिया से कहा, पिछले 5 वर्षों में छत्तीसगढ़ के 18 लाख लोग प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण से वंचित हुए, क्योंकि तत्कालीन कांग्रेस सरकार ने राज्यांश नहीं दिया, जबकि केंद्र सरकार ने अपना पूरा केंद्र अंश दिया, लेकिन राज्यांश नहीं देने के कारण वो वापस लौट गया। इसी संबंध में शिवराज सिंह चौहान से एक एक बिंदु पर सार्थक चर्चा हुई। उन्होंने हमारी बातों को ध्यान से सुना और गरीबों को पक्का मकान दिलाने के लिए पूरी तरह आश्वस्त किया। सीएम ने बताया, हमने केंद्रीय मंत्री को बताया है कि नक्सली हमले में शहीदों के परिजनों और आत्मसमर्पण करने वाले लोगों के लिए भी पीएम आवास की हमारी मांग है। उसे भी सहानुभूतिपूर्वक सुनते हुए इसे पूरा करने के लिए केंद्रीय मंत्री ने आश्वस्त किया है। इन योजनाओं पर भी हुई बात। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने नई दिल्ली स्थित कृषि भवन में केंद्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंह चौहान से प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना जैसी योजनाओं में केंद्र सरकार से फंड्स और अन्य सुविधाएं देने को लेकर बात की है। हाल ही में रायपुर में हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूर्व सीएम भूपेश बघेल ने कहा था, विष्णुदेव सरकार की पहली कैबिनेट बैठक में 18 लाख आवास की स्वीकृति दी गई। पूरे प्रदेश भर में आवास योजना को लेकर होर्डिंग लगी है, लेकिन विधानसभा में मेरे प्रश्न के जवाब में मंत्री महोदय ने बताया कि इस वित्तीय वर्ष में एक भी आवास स्वीकृत नहीं किया गया है। केंद्र से 15 लाख से ज्यादा आवास मांगे और भी बहुत कुछ। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने छत्तीसगढ़ में प्रधानमंत्री आवास योजना से वंचित 15.18 लाख पात्र परिवारों के आवास का मुद्दा केंद्रीय मंत्री को बताया है। इसमें 6.99 लाख परिवार योजना के स्थायी प्रतीक्षा सूची में हैं और 8.19 लाख परिवार आवास प्लस में शामिल हैं। केंद्रीय मंत्री ने इस पर तत्काल कार्यवाही किए जाने की बात कही है। मुख्यमंत्री साय ने नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में आत्मसमर्पण करने वाले नक्सलियों और प्रभावित परिवारों के पुनर्वास की आवश्यकता जताई। उन्होंने कहा, नक्सल प्रभावित क्षेत्र होने के कारण सामाजिक आर्थिक जातिगत जनगणना 2011 एवं आवास प्लस 2018 की सूची में अनेक पात्र परिवारों का नाम शामिल नहीं हो सका है। उन्होंने 10,500 नए पात्र परिवारों को प्रधानमंत्री आवास योजना में शामिल करने का अनुरोध किया और साथ ही नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में पंचायतों को आवास निर्माण की स्वीकृति देने की मांग की। मुख्यमंत्री ने मनरेगा योजना के तहत भुगतान प्रणाली IBPS में 31 मार्च 2025 तक छूट देने का आग्रह किया ताकि दूरस्थ और नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के श्रमिकों को योजना का लाभ मिल सके। उन्होंने कहा, दूरस्थ और नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में इंटरनेट की कमी और अन्य समस्याएं हैं, जिससे आधार आधारित भुगतान में कठिनाई आ रही है। इसके साथ ही इन क्षेत्रों में जब तक बैंकिंग सुविधाएं उपलब्ध न हो तब तक नगद भुगतान की अनुमति देने की मांग की।
मुख्यमंत्री साय ने आदिवासी क्षेत्रों में सड़क कनेक्टिविटी सुधार की आवश्यकता जताई, जहां कई बसाहटें बारहमासी सड़कों से जुड़ी नहीं हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में छूटे हुए आदिवासी क्षेत्रों को शामिल करने और पुरानी सड़कों के रिनोवेट करने की मांग की। मुख्यमंत्री साय ने प्रधानमंत्री जनजातीय न्याय महाअभियान के तहत 106 पुलों की स्वीकृति की प्रक्रिया की जानकारी दी और साथ ही छत्तीसगढ़ के लिए 426 छूटे हुए पुलों के निर्माण की मांग की। उन्होंने कहा कि इस योजना के तहत इन पुलों का निर्माण महत्वपूर्ण है, क्योंकि इससे आदिवासी क्षेत्रों की सड़क कनेक्टिविटी सुधरेगी और नक्सल उन्मूलन अभियान को भी मदद मिलेगी। मुख्यमंत्री साय ने छत्तीसगढ़ में कोदो, कुटकी और रागी जैसी मिलेट फसलों के उत्पादन को बढ़ाने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि इन फसलों की उत्पादन क्षमता बढ़ाना राज्य के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये पौष्टिक होती हैं और आदिवासी क्षेत्रों में प्रमुख खाद्य पदार्थ हैं। साथ ही उन्नत तकनीक और बीजों की उपलब्धता से किसानों की आय बढ़ेगी।